स्टीफन बोल्ट्जमान जो नियम है उससे संबंधित एक सवाल हम देख लेते हैं, ताकि इस सवाल के जरिए हम जो है अच्छे से इस नियम को समझ सकें। तो एक गोला, एक घन तथा एक पतली वृत्ताकार प्लेट एक ही पदार्थ के बने हुए हैं और इनका जो द्रव्यमान है एक समान है। अब इन्हें जो है 200 सेल्सियस ताप तक गर्म किया जाता है और कमरे के ताप पर इन्हें खुला छोड़ दिया जाता है। तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा आकृति का जो पदार्थ है सबसे पहले ठंडा होगा। एक क्या है, गोला है, और एक घन है, और एक जो है वृत्ताकार प्लेट है। तीनों का द्रव्यमान समान है और कमरे पर उसे जो है खुला छोड़ दिया गया है। हमें बताना है कि कौन सा जो है सबसे पहले ठंडा होगा। तो ये यहाँ पर पिंड वाला सूत्र लगाएंगे, ये चूंकि कृष्णिका नहीं है, पिंड वाला सूत्र लगेगा और पिंड में भी एकांक क्षेत्रफल वाला सूत्र नहीं लगेगा। क्षेत्रफल, पिंड का क्षेत्रफल उसमें होना चाहिए, मतलब कौन सा सूत्र लगेगा, ई बराबर एप्सिलॉन सिग्मा गुणित ए टी का पावर फोर, ये सूत्र लगेगा। तो इस सूत्र में ई जो है, मतलब जो विकिरित ऊर्जा जो है, विकिरित ऊर्जा की जो दर है प्रति सेकंड विकिरित ऊर्जा है, वो क्षेत्रफल के अनुक्रमानुपाती होगा। मतलब जिसका क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा है उससे विकिरित ऊर्जा की दर ज़्यादा होगी और जिसका क्षेत्रफल सबसे कम है उससे विकिरित ऊर्जा की दर कम होगी। तो इन तीनों आकृतियों में सबसे कम क्षेत्रफल किसका है, गोले का। तो गोले से विकिरित ऊर्जा की दर सबसे कम होगी। और सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल किसका है, वृत्ताकार प्लेट। तो वृत्ताकार प्लेट से विकिरित ऊर्जा की दर सबसे ज़्यादा होगी। तो सबसे पहले ठंडा कौन होगा, जिससे विकिरित ऊर्जा की दर ज़्यादा है। तो वृत्ताकार प्लेट सबसे पहले ठंडा होगा और सबसे जो देर में ठंडा होगा वो है गोला, क्योंकि गोला का क्षेत्रफल सबसे कम है तो उससे विकिरित ऊर्जा की दर सबसे कम है, तो ये सबसे लेट में ठंडा होगा। अच्छा, ठंड के दिनों में आपने एक चीज़ देखा होगा, मतलब यहाँ गोले वाली बात आई तो मुझे एक चीज़ याद आया कि ठंड के दिनों में हम जब सोते हैं तो अपने घुटने के जो है छाती के पास कई लोग ले आते हैं, मतलब इस तरह से गोलाकार आकृति बना के सोने का प्रयास करते हैं ताकि ठंड ना लगे।
या जानवरों को आपने देखा होगा ठंड के दिनों में वो एक गोलाकार आकृति बना लेते हैं, जैसे कुत्ते वगैरह हो गए या फिर गाय या बैल जो है। तो ऐसा क्यों? क्योंकि गोले का क्षेत्रफल सबसे कम होता है और हमारे शरीर से जो अवरक्त किरणें निकल रही हैं, मतलब उष्मा जो विकिरित हो रहा है, अवरक्त किरणें जो है उस उष्मीय किरणें हैं, उष्मीय विकिरण ही अवरक्त किरणें हैं और वो हमारे शरीर से निकलता है। हमें पता है कि जिसका भी जो तापमान है परम ताप से ज़्यादा है, परम ताप मतलब minus two seventy three degree Celsius या ज़ीरो केल्विन से ज़्यादा है जिसका तापमान, उससे जो है उष्मीय विकिरण जो है निकलता है। तो हमारे शरीर से भी हमारे जन्म के साथ उष्मीय विकिरण या फिर यूँ कहीं अवरक्त किरणें जो है निकलते रहती हैं और उन्हीं अवरक्त किरणों की वजह से ही हमें हमें गर्मी मतलब हम खुद को गर्म रख पाते हैं। तो यहाँ पर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर हम इस तरह से गोलाकार खुद को बना लें या कोई भी जानवर खुद को गोलाकार बना लें तो उनसे जो विकिरण उत्सर्जित हो रहा है वो कम होगा। क्यों? क्योंकि क्षेत्रफल कम हो जाएगा। तो कम क्षेत्रफल हो जाएगा क्योंकि गोले का क्षेत्रफल सबसे कम होता है। तो खुद को गोलाकार बना लेंगे तो उनका खुद का जो सतह का जो क्षेत्रफल है वो कम हो जाएगा। तो कम क्षेत्रफल से उष्मा विकिरण की दर कम होगी। तो उष्मा विकिरण की दर जितनी कम होगी वो खुद को उतना ज़्यादा गर्म रख पाएंगे। तो यही कारण है कि ठंड के दिनों में हम जो है गोलाकार होके या फिर अपने आप को सिकोड़ के सोने का प्रयास करते हैं। अब एक और हम सवाल ले लेते हैं, एक प्रैक्टिकल सवाल ले लेते हैं थोड़ा सा, कि अगर सूर्य जो है फैल जाए, सूर्य जो है फैल जाए और उसका जो रेडियस है, उसका जो त्रिज्या है अभी के त्रिज्या से सौ गुनी ज़्यादा हो जाए और उसका जो टेम्परेचर है वो अभी का जो टेम्परेचर है, वर्तमान का जो टेम्परेचर है उससे आधी हो जाए, तो हमें ये बताना है कि उससे जो संपूर्ण ऊर्जा निकल रही है वो अभी के मुकाबले कितनी गुनी होगी, क्या ज़्यादा होगी या कम होगी अभी के मुकाबले में, ये बताना है। अच्छा, ये प्रॉब्लम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम या फिर रियलिस्टिक मैं क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि ऐसा भविष्य में होगा, हो सकता है करोड़ों साल बाद हो, लेकिन होगा। कैसे होगा? क्योंकि सूर्य अभी यंग स्टार है, एक जवान तारा है, और भविष्य में सूर्य के अंदर जो फ्यूज़न हो रहा है, जो संलयन की प्रक्रिया हो जाएगी, वो जब बंद होगी या कम होगी तो सूर्य जो है ठंडा होना शुरू हो जाएगा और अंदर से फैलना शुरू हो जाएगा। तो सूर्य बहुत ज़्यादा फैलेगा। कितना ज़्यादा फैलेगा वो तो खैर एस्ट्रोनॉमी का सवाल है, लेकिन हाँ फैलेगा, सौ गुना या दो सौ गुना फैल सकता है, वो अलग सवाल है। और फैलेगा और उसके जो सतह का जो तापमान है वो भी कम होगा।
तो ये भविष्य में होगा बच्चों, इस तरह से जो सूर्य है एक दिन जो है लाल दानव तारा बनेगा, फैल जाएगा और उसके सतह का तापमान अभी के तापमान से कम हो जाएगा। तो इस तरह से ये एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम की तरह इसको हम मान सकते हैं कि सूर्य अगर फैल रहा है, उसकी त्रिज्या सौ गुनी हो जा रही है और उसका जो तापमान है वो अभी के तापमान से आधा हो जा रहा है। तो अभी जो हमें संपूर्ण विकिरण ऊर्जा प्राप्त हो रही है, संपूर्ण विकिरण ऊर्जा की दर है, वो कितनी होगी, वो कम होगी या ज़्यादा होगी, उसको हम स्टीफन बोल्ट्जमान नियम से देखते हैं। तो यहाँ पर हमें पता है स्टीफन बोल्ट्जमान नियम से ई बराबर सिग्मा ए टी का पावर फोर। यहाँ पर हम ब्लैक बॉडी वाला जो फॉर्मूला है उसको यूज़ करेंगे, लेकिन क्षेत्रफल यहाँ पर लगाएंगे क्योंकि एकांक क्षेत्रफल की बात नहीं हो रही है। सन के कंप्लीट जो क्षेत्रफल है, कंप्लीट जो सरफेस एरिया है, उससे कितना विकिरण उत्सर्जित हो रहा है उसकी हम बात कर रहे हैं। तो ए लगाएंगे सूत्र में, तो ई बराबर हो जाएगा सिग्मा ए टी का पावर फोर। अब ए जो है सन के सरफेस का कंप्लीट सरफेस एरिया है, सन का जो कंप्लीट सरफेस एरिया है, अगर सन का हम रेडियस को आर लें तो सूर्य एक गोला है, तो उसका सरफेस एरिया का सूत्र हो जाएगा ए बराबर फोर पाई आर स्क्वायर. तो रख देंगे उसको, तो ई बराबर क्या हो जाएगा, sigma four pi R square into T का पावर फोर। तो इस समीकरण से अगर हम सिग्मा को हटा दें तो हम देखते हैं कि ई जो है प्रोपोर्शनल टी हो जाएगा, ई प्रोपोर्शनल टी हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर और टी का पावर फोर। इसको हम समीकरण नंबर एक मान लेते हैं और ये वर्तमान स्थिति है जब सन का रेडियस are है और टेम्परेचर अभी का टेम्परेचर मतलब टी है। अब हम करोड़ों साल आगे की स्थिति को देखते हैं, मतलब जब सन का जो रेडियस है सौ गुना बढ़ गया, मतलब आर के बदले हम क्या रख देंगे, आर हंड्रेड, और टेम्परेचर जो है आधा हो गया, तो टी के बदले हम क्या रखेंगे, टी का पाई, टी बाई टू। तो इसको रख देंगे तो ये बन जाएगा समीकरण नंबर दो। समीकरण नंबर दो क्या है, उसको ई प्राइम से या ई डैश से दिखाएंगे, जो बाद वाली स्थिति है, जो दूसरी स्थिति है जिसमें रेडियस बढ़ रहा है, तापमान आधा हो रहा है। तो E prime proportional to four pi hundred R का होल स्क्वायर, ब्रैकेट में होल स्क्वायर है हंड्रेड are का, और ब्रैकेट में फिर टी बाई टू का पावर जो है फोर है। तो ये समीकरण नंबर एक और ये समीकरण नंबर दो। तो समीकरण नंबर दो से दो को समीकरण नंबर एक से हम भाग दे देते हैं, तो क्या हो जाएगा, ई प्राइम बटे ई बराबर हंड्रेड का स्क्वायर बटे दो का घात चार। ये इस तरह से आपस में जो फोर पाई है और टी है और आर है कट जाएगा और हमें जो टोटल मिलेगा वो क्या मिलेगा, E prime by E equal to hundred का स्क्वायर बाई दो का घात चार, जिसको हम सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा ई प्राइम बटे ई बराबर 625। मतलब कि ई प्राइम बराबर हमें क्या मिलेगा, ई प्राइम बराबर 625 ई, ई प्राइम बराबर 625 ई। मतलब कि अगर सूर्य का जो रेडियस है वो अभी के रेडियस से 100 गुना बढ़ जाए और तापमान आधा हो जाए तो सूर्य से जो उष्मीय विकिरण, जो उष्मीय विकिरण जो निकल रही है उसकी जो दर है वो अभी से 625 गुना ज़्यादा हो जाएगी। तो ये हम स्टीफन बोल्ट्जमान के नियम से ये हम ज्ञात कर सकते हैं। अच्छा बच्चों, हमें अगर सराउंडिंग का भी टेम्परेचर दिया गया है और वहाँ पर हमें स्टीफन बोल्ट्जमान नियम को अप्लाई करना है तब कैसे करेंगे? तब हम ये जो सूत्र है इसका यूज़ नहीं करेंगे, तब सूत्र को थोड़ा सा हमें मॉडिफाइड करना पड़ेगा। तो मान लेते हैं कि जो कृष्णिका है उसके जो सराउंडिंग है या वातावरण का ताप टी नॉट है, तो कृष्णिका के प्रति एकांक क्षेत्रफल द्वारा प्रति सेकंड अवशोषित विकिरित ऊर्जा क्या हो जाएगी? देखिए, उसके सराउंडिंग का टेम्परेचर अगर टी नॉट है तो वो जो है टेम्परेचर जो कृष्णिका से जो उत्सर्जित ऊर्जा है उसको अवशोषित करेगी। तो प्रति एकांक क्षेत्रफल प्रति सेकेंड अवशोषित विकिरित विकिरण ऊर्जा हो जाएगी सिग्मा टी नॉट की पावर फोर। ये अवशोषित ऊर्जा हो जाएगी कृष्णिका के चारों ओर के सराउंडिंग द्वारा। अब हमें पता है कि जो उत्सर्जित ऊर्जा है प्रति एकांक क्षेत्रफल प्रति सेकेंड उत्सर्जित विकिरणित ऊर्जा है सिग्मा टी की पावर फोर, ये हम पहले भी देख चुके हैं। और अवशोषित क्या हो गई, सिग्मा टी नॉट की पावर फोर। तो कृष्णिका के प्रति एकांक क्षेत्रफल से प्रति सेकंड उत्सर्जित जो परिणामी विकिरित ऊर्जा क्या हो जाएगी, जो उत्सर्जित है उससे अवशोषित को घटा देंगे तो परिणामी क्या हो जाएगी, ई बराबर सिग्मा टी की power four minus sigma T naught की पावर फोर। उसको आगे बढ़ाएंगे, सिग्मा को बाहर निकाल देंगे तो परिणामी उत्सर्जित परिणामी विकिरण ऊर्जा हो जाएगी ई बराबर सिग्मा ब्रैकेट में टी का power four minus T naught की पावर फोर ब्रैकेट क्लोज। ये समीकरण नंबर जो एक है ये अगर सराउंडिंग का पावर, सराउंडिंग का टेम्परेचर टी नॉट है, तब के कंडीशन में जो ब्लैक बॉडी है उसके द्वारा प्रति एकांक क्षेत्रफल और प्रति सेकंड उत्सर्जित विकिरण ऊर्जा का मान ये समीकरण नंबर एक से दिया जाएगा। अब अगर हमें ब्लैक बॉडी का क्षेत्रफल दिया जा रहा है, मतलब सरफेस एरिया अगर ए दिया जा रहा है, और तब के कंडीशन में ये सूत्र क्या बन जाएगा, तब सिंपल है, सूत्र में ए लगा देंगे हम जैसा हमने पहले किया था, तो ये समीकरण नंबर दो बन जाएगा। क्या हो जाएगा, ई बराबर सिग्मा ए, बस ए लग जाएगा और टी की power four minus T naught की पावर फोर। किसी पिंड के लिए अगर लिखना है समीकरण नंबर एक को, अगर ब्लैक बॉडी नहीं है, कोई पिंड है, तब उसमें एमिसिविटी मतलब कि हम उत्सर्जकता लगा देंगे उस पिंड का, तो एप्सिलॉन लगा देंगे समीकरण एक में, समीकरण दो में। तो किसी पिंड के एक क्षेत्रफल के लिए आ, लिखना है हमें, किसी पिंड के एक क्षेत्रफल के लिए जो विकिरण उत्सर्जित ऊर्जा की दर, तो ये क्या हो जाएगा, E equal to epsilon sigma A और कोष्टक में टी का power four minus T naught का पावर फोर। और किसी पिंड के एकांक क्षेत्रफल के लिए लिखना है तो ए को हटा देंगे, एकांक क्षेत्रफल है तो ए हट जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, E equal to epsilon sigma T की power four minus T naught की पावर फोर। तो इस तरह से इन समीकरणों के माध्यम से अगर हमारे पास ब्लैक बॉडी है, उसका अगर एरिया दिया है तो एरिया लगा के भी हम सूत्र बना सकते हैं। अगर एकांक क्षेत्रफल के लिए बोल रहा है तब के लिए सूत्र है समीकरण नंबर एक। और अगर कोई पिंड है, ब्लैक बॉडी नहीं है, तब एमिसिविटी को हम अप्लाई करेंगे और सूत्र को बनाएंगे समीकरण एक के द्वारा। अब सराउंडिंग से रिलेटेड एक क्वेश्चन कर लेते हैं, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि कई बार जो कंपटीशन एग्ज़ाम है उसमें सराउंडिंग का भी टेम्परेचर दिया रहता है और वहाँ हमें स्टीफन बोल्ट्जमान जो रूल है उसको अप्लाई करना रहता है। तो एक क्वेश्चन है कि एक धातु की गेंद का ताप जो है 527 डिग्री सेल्सियस है और पृष्ठ का क्षेत्रफल जो है 200 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है और ये जो धातु की गेंद है इसे 27 डिग्री सेल्सियस के एक अन्य पात्र में रखा गया है और यहाँ पर धातु की उत्सर्जकता जो है दी गई है 0.4। तो हमें जो है उष्मा हानि की दर निकालना है, उष्मा हानि की दर निकालना है हमें, तो निकाल लेंगे यहाँ पर। तो सिग्मा का मान हमें पता है कि पाँच दशमलव छः सात, आपको हो सकता है दिया हो या ना भी दिया हो तो ये आपको याद रखना है। Stefan Boltzmann constant 5.67 into ten to the power minus eight joule per metre square second kelvin का पावर फोर।
तो यहाँ पर जो क्षेत्रफल है 200 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो सबसे पहले एसआई में मीटर में रखना पड़ता है। तो एक सेंटीमीटर बराबर होता है दस की घात ऋण दो मीटर। तो 200 सेंटीमीटर का वर्ग हो जाएगा 200 गुणित 10 की घात ऋण दो, फिर उसका भी वर्ग होगा 10 की घात ऋण दो का। तो 200 गुणित 10 की घात ऋण दो का वर्ग मीटर स्क्वायर मतलब 200 गुणित 10 की घात ऋण चार मीटर स्क्वायर। ये आप चेंज कर लेंगे सेंटीमीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर में। अच्छा सेल्सियस में नहीं रखना है, आपको पता ही होगा, क्योंकि एसआई में सब केल्विन में रखा जाता है। तो 527 जो सेल्सियस है उसमें प्लस दो सौ तिहत्तर करेंगे केल्विन में चेंज करने के लिए, तो ये 800 केल्विन हो जाएगा। और टी नॉट सराउंडिंग का जो टेम्परेचर है 27 डिग्री सेल्सियस दिया है, तो उसमें भी 273 ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 300 केल्विन। तो ये सब आंकड़ों को चेंज करने के बाद फार्मूला कौन सा यूज़ करेंगे? फार्मूला जो है पिंड वाला फार्मूला यूज़ करेंगे। यहाँ ब्लैक बॉडी का फार्मूला यूज़ नहीं करेंगे। एक पिंड है जिसका एमिसिविटी चूँकि दिया है, तो एमिसिविटी लगा हुआ, साथ में क्षेत्रफल भी दिया हुआ है, तो किसी पिंड जिसका क्षेत्रफल ए है वही वाला फार्मूला यूज़ करेंगे। तो फार्मूला क्या होगा? ई बराबर एप्सिलॉन सिग्मा ए, ए जहाँ पर एरिया है और ब्रैकेट में टी का power four minus T naught का पावर फोर। टी जो है जो पिंड का टेम्परेचर है और टी नॉट जो है सराउंडिंग का टेम्परेचर। तो बच्चों यहाँ पर मान रख देंगे, सारी चीज़ें हमने पहले से निकाल के रखी हुई हैं। Emissivity zero point four into जो सिग्मा है five point six seven into ten to the power minus eight, फिर जो एरिया है दो सौ गुणित दस की घात ऋण चार, फिर एट हंड्रेड का पावर फोर माइनस थ्री हंड्रेड का पावर फोर। और इसमें थोड़ी सी आपको गणितीय मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा और ये स्टेप इस तरह से आगे जाएगा। और जो फाइनल वैल्यू है ई का वो क्या आ जाएगा, एक सौ बयासी दशमलव एक दो जूल प्रति सेकेंड। तो जो एनर्जी जो लॉस हो रहा है, एनर्जी जिस रेट से लॉस हो रहा है, उष्मा हानि की दर क्या हो जाएगी यहाँ पर एक सौ बयासी दशमलव एक दो जूल प्रति सेकेंड। अब आइए हम स्टीफन बोल्ट्जमान के नियम से न्यूटन के शीतलन नियम को हम कनेक्ट करते हैं, या फिर यूँ कहें कि बोल्ट्जमान, स्टीफन बोल्ट्जमान नियम से न्यूटन के शीतलन नियम को हम निकालते हैं। तो मान लेते हैं एक गर्म कृष्णिका है और उसका टेम्परेचर टी है और उसके जो चारों ओर का जो टेम्परेचर है वो टी नॉट है और ये जो टेम्परेचर है उनमें डिफरेंस बहुत कम है। मतलब कि जो हमारा ब्लैक बॉडी है उसका टेम्परेचर टी और जो सराउंडिंग का टेम्परेचर टी नॉट, दोनों के बीच में अंतर कम मान लेते हैं, ये हम एजम्पशन करते हैं, मान लेते हैं। तो यहाँ पर टी माइनस टी नॉट बराबर डेल टी ले लेते हैं, ये जहाँ पर डेल टी बहुत ही छोटा होगा। तो टी बराबर हो जाएगा यहाँ पर टी बराबर T naught plus del T. और अगर जो गर्म कृष्णिका है, जो हॉट जो ब्लैक बॉडी है, उससे उत्सर्जित प्रति एकांक क्षेत्रफल ऊष्मीय ऊर्जा की दर अगर ई है, अगर जो हमारा ब्लैक बॉडी है उससे उत्सर्जित जो प्रति एकांक क्षेत्रफल ऊष्मीय ऊर्जा की दर अगर ई माने तो ई बराबर यहाँ हो जाएगा सिग्मा टी की पावर फोर माइनस टी नॉट की पावर फोर। ये सूत्र हम देख चुके हैं ब्लैक बॉडी के लिए। यहाँ पर प्रति एकांक क्षेत्रफल ले रहे हैं इसीलिए ए नहीं लगाएंगे, और ब्लैक बॉडी भी ले रहे हैं इसीलिए एमिसिविटी मतलब एप्सिलॉन भी नहीं लगाएंगे। तो सिंपल सूत्र हो जाएगा सराउंडिंग वाला जो हम पहले देखे थे, E equal to sigma T की पावर फोर माइनस टी नॉट की पावर फोर। तो हम पहले ही निकाल चुके हैं T equal to T naught plus del T, तो उसको यहाँ पर रख देंगे। तो टी के बदले हम रख देंगे T naught plus del T, तो पूरे का ब्रैकेट में पावर फोर आ जाएगा। अब देखिए दोनों पक्षों में से हम टी नॉट को बाहर निकाल सकते हैं, तो टी नॉट का पावर फोर बाहर निकलेगा, तो सिग्मा टी नॉट का पावर फोर और बड़ा ब्रैकेट, उसके बाद छोटे ब्रैकेट में जो पहला जो छोटा ब्रैकेट था उसमें से टी नॉट बाहर निकल गया तो वन बचेगा, और जो छोटा ब्रैकेट में वहाँ डेल टी है तो वहाँ से भी हम टी नॉट को बाहर निकाल रहे हैं तो बटे में आ जाएगा, तो del T by T naught हो जाएगा और पूरे का पावर फोर, और टी नॉट का पावर फोर बाहर निकल गया तो वहाँ बच जाएगा एक। तो इस तरह से हमें ये समीकरण प्राप्त होगा। तो यहाँ पर हम यहाँ द्विपद प्रमेय का यूज़ करेंगे। द्विपद प्रमेय क्या कहता है कि वन प्लस एक्स का पावर एन इक्वल टू होगा वन प्लस एन एक्स। और कब होगा ये? जब x जो है बहुत छोटा हो एक से, जब x का x is less than less than one, तब वन प्लस एक्स का power n equal to one plus n x, ऐसा हम रख सकते हैं। तो यही कंडीशन है। डेल टी को हमने बहुत छोटा माना है और उसके मुकाबले में टी नॉट जो है बड़ा होगा सराउंडिंग का टेम्परेचर, तो डेल टी से टी नॉट को जब भाग देंगे तो एक से बहुत छोटी राशि आएगी।
तो यहाँ पर अगर हम द्विपद प्रमेय रखेंगे तो वन प्लस जो चार की घात है वो सामने आ जाएगा तो one plus four into del T by T naught minus one. तो वन से वन जो है कट जाएगा और फाइनली हमारे पास आएगा E equal to sigma T naught की power four into four del T by T naught. इसको थोड़ा सा टी नॉट का पावर फोर से नीचे में टी नॉट है काट देंगे तो हमें मिल जाएगा E equal to four sigma T naught की power three into del T. तो ये इक्वेशन जो है हमें प्राप्त होता है ये ब्लैक बॉडी के लिए। अगर हम किसी पिंड के लिए इसको देखें, अगर किसी पिंड के संदर्भ में इस इक्वेशन को हम लिखना चाहें तो इस इक्वेशन में हम ई एप्सिलॉन लगा देंगे, ई इक्वल टू ये क्या हो जाएगा four epsilon sigma T naught का power three into del T. तो ये गर्म वस्तु की उत्सर्जकता है। गर्म वस्तु जो है प्रति एकांक क्षेत्रफल में और प्रति सेकंड में जो उष्मीय विकिरण कितना उत्सर्जित कर रहा है उसकी ये दर को ये बताता है ये इक्वेशन, जिसको हम समीकरण नंबर दो माने हैं। इस समीकरण नंबर दो में आप देख सकते हैं जो ये जो फोर है ये तो नियतांक है, फोर तो कांस्टेंट है ही, एप्सिलॉन भी कांस्टेंट है, सिग्मा भी कांस्टेंट है और जो सराउंडिंग का जो टेम्परेचर है टी नॉट वो भी कांस्टेंट है। तो सब कांस्टेंट को अगर हम हटा दें तो ये जो इक्वेशन है E proportional to del T हो जाएगा, या फिर E proportional to del T के बदले हम क्या लिख सकते हैं, टी माइनस टी नॉट, मतलब टी को पिंड का टेम्परेचर माने और टी नॉट को सराउंडिंग का टेम्परेचर माने, तो पिंड और सराउंडिंग मतलब पिंड और वातावरण के टेम्परेचर का तापांतर E proportional to T minus T naught. तो ये समीकरण क्या कहता है कि गर्म वस्तु से उत्सर्जित ऊष्मा की दर, जो गर्म वस्तु है, अभी हम ब्लैक बॉडी के बदले गर्म वस्तु ले लिए एप्सिलॉन लगा के, तो ये समीकरण कहता है कि गर्म वस्तु से उत्सर्जित ऊष्मा की दर, उससे ऊष्मा उत्सर्जित हो रहा है उसकी दर, मतलब ऊष्मा निकल रहा है मतलब वो ठंडा हो रहा है, हीट लॉस हो रहा है मतलब ठंडा हो रहा है, तो उत्सर्जित ऊष्मा की दर, या हम यूँ कहें कि वस्तु के शीतलन की दर, जो वस्तु और वातावरण के तापांतर के अनुक्रमानुपाती होता है। ये हमें समीकरण नंबर तीन बता रहा है कि वस्तु के जो विकिरण उत्सर्जन की दर, मतलब उसके शीतलन की दर कह सकते हैं, शीतलन की दर जो है वस्तु और वातावरण के तापांतर के अनुक्रमानुपाती होता है, और यही हमारा क्या है, न्यूटन का शीतलन नियम है। तो इस प्रकार से हम न्यूटन स्टीफन के स्टीफन के नियम से या स्टीफन बोल्ट्जमान के नियम से स्टार्ट करते हुए न्यूटन के शीतलन के नियम तक पहुंच सकते हैं।
बच्चों, आइए अब हम देखते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है। ठंडे प्रदेशों में फल एवं सब्जियाँ उगाने के लिए ग्रीन हाउस बनाया जाता है, या फिर उसे हरित घर या फिर हरित पौधा घर कहते हैं। वो क्या होता है? असल में उसमें कांच की या फिर प्लास्टिक की पारदर्शी इस तरह से घर जैसे बनाया जाता है और उसके अंदर में फल या सब्जियाँ उगाई जाती हैं। ये जो घर हैं, ये ठंडे प्रदेशों में ये घर बनाए जाते हैं। क्यों बनाए जाते हैं? क्योंकि बहुत सारी फल और सब्जियाँ ऐसे होती हैं जो बहुत ज़्यादा ठंड में जो हैं वो नहीं उगती हैं। तो उस, उन फलों और सब्जियों को गर्मी चाहिए। तो गर्मी कैसे मिलेगी? तो इस तरह के जब घर बनाए जाते हैं तो इसमें जो है सूर्य का प्रकाश, जिसमें दृश्य प्रकाश भी है और अवरक्त किरणें भी हैं, वे आती हैं। मतलब जो उष्मीय विकिरण है, अवरक्त विकिरण मतलब उष्मीय विकिरण है और दृश्य प्रकाश सारे आती हैं और यहाँ पर जो है फंस जाती है, मतलब ट्रैप हो जाती हैं इस घर के अंदर में। अंदर आ जाती हैं, लेकिन अंदर आने के बाद वे ये जो शेड बना हुआ है, जो कांच का या फिर जो प्ला-, पारदर्शी प्लास्टिक का, उसके बाहर नहीं जा पाती, जो उष्मा है अंदर आ जाती है लेकिन बाहर नहीं जा पाती। और इस तरह से जो है ये जो है घर जो है गर्म रहता है और इस गर्मी की वजह से फल और सब्जियां जो कि उन ठंडे प्रदेशों में नहीं उग पाती, इन पौध घरों में, इन ग्रीन हाउस जो है, ये जो हरित पौधा जो घर है, यहाँ पर वो फल और सब्जियां उग जाती हैं। तो यही जो प्रभाव है ये हमारे पृथ्वी में भी पाया जाता है। हमारे पृथ्वी में क्या होता है कि सूर्य से जो दृश्य प्रकाश और जो अवरक्त किरणें जो, अ, पृथ्वी तक जो आती हैं, वे हमारे वायुमंडल को पार करके पृथ्वी की सतह पे आपतित होती हैं, जिससे कि पृथ्वी की जो सतह है गर्म हो जाती है। अब पृथ्वी की सतह से जो उष्मीय विकिरण है वे जब रिफ्लेक्ट होता है, परावर्तित होकर जब ऊपर जाता है, तो ऊपर में जो वायुमंडल में जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं, जैसे कि, अ, C O two, methane, nitrous oxide इत्यादि, ये गैसेस क्या करते हैं, ये पृथ्वी की सतह से जो उष्मीय विकिरण या जो अवरक्त विकिरण जो परावर्तित होकर जो वायुमंडल में जाती है उसको अवशोषित कर लेते हैं और जो है पृथ्वी का जो वायुमंडल है इन गैसों के द्वारा अवरक्त किरणों को अवशोषित करने के कारण गर्म हो जाती है।
तो इस तरह से जो उष्मीय विकिरण सूर्य से पृथ्वी पे आपतित होता है, वे पुनः परावर्तित होकर बाहर नहीं जा पाता। इन गैसों के कारण से, जिन गैसों को हम ग्रीन हाउस गैस कहते हैं, ये पृथ्वी पे ही जो उष्मा जो है, उष्मीय विकिरण जो है, ट्रैप हो जाता है, फंस जाता है, जिसकी वजह से पृथ्वी गर्म हो रही है। और पृथ्वी के इस गर्म होने को ही हम क्या कहते हैं, एक शब्द है ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग की के भी बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे कि ग्लेशियर पिघल रहा है। खैर, ये एक अलग टॉपिक बनेगा। तो ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है कि सूर्य से विकिरणों का आना, जिसमें दृश्य प्रकाश, उष्मीय विकिरण अर्थात की औरत विकिरण है, वे विकिरण पृथ्वी की सतह से टकराती हैं, जिससे पृथ्वी की सतह गर्म होती है, और वहाँ से जब वो उन विकिरणों को रिफ्लेक्ट करती है, परावर्तित करती है, तो उसके बाद वो पुनः वायुमंडल में या आकाश में पुनः वापस नहीं जा पाती। वहाँ पर जो गैसेस हैं, जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं, वो उसको क्या कर लेते हैं, अवशोषित कर लेते हैं, जिसकी वजह से पृथ्वी का वायुमंडल गर्म हो जाता है। इसी को हम कहते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव। ग्रीन हाउस प्रभाव जो है पृथ्वी को गर्म करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगर ग्रीन हाउस प्रभाव नहीं होता तो पृथ्वी का जो वातावरण का जो तापमान है लगभग माइनस अठारह डिग्री सेल्सियस होता, और इस स्थिति में पृथ्वी में जीवन बहुत ही मुश्किल हो जाता। तो ग्रीन हाउस प्रभाव से एक तरफ तो पृथ्वी का वातावरण गर्म हो रहा है, उसका एक अलग ही एक माइनस पॉइंट है या नुकसान है, लेकिन अगर ग्रीन हाउस प्रभाव नहीं होता तो भी पृथ्वी का जो तापमान है इतना कम होता कि पृथ्वी में जीवन जो है मुश्किल हो जाता।